Everyone, welcome back to my channel which is adventure and cooking. I hope you all are doing well. तो आज मैं आपके लिए PalakDal की recipe लिख रही हूँ, जिसे बनाना इजी होता है, tasty भी होती है ये recipe एंड बहुत ज़्यादा healthy भी होती है। तो यहाँ पे मैंने चना दाल जो है वो तीन से चार घंटे भिगो दिया था और इसे मैंने कुकर में डाल दिया है। तो हाफ़ कप मैंने चना दाल भिगोया था, उसमें वन टीस्पून हल्दी डाला है और दो टमाटर डाल दिए हैं ताकि इसी में अच्छे तरीके से बॉयल हो जाए, और थोड़ा मैंने इसमें नमक डाल दिया है। जितना मैंने चना दाल भिगोया था उससे डबल यहाँ पे पानी डाला है, एक दालचीनी का टुकड़ा डाला है और एक बड़ी इलायची का डाला है मैंने यहाँ पे। और बस हम इसे बंद कर देंगे और तीन से चार सीटी अच्छी तरीके से लगाएंगे जब तक कि दाल पूरी अच्छी तरीके से बॉईल हो जाए उतना हम इसे लगाएंगे और उसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और यहाँ पे दूसरी तरफ हम मैंने यहाँ पे पैन ले लिया है। पैन में दो टेबल स्पून मैंने तेल डाला है, आप चाहे तो सरसों तेल भी डाल सकते हैं। थोड़ा यहाँ पे हींग डाला है, एक लाल मिर्च और एक हरी मिर्च इस तरीके से कट करके छोटे छोटे लहसुन की कलियाँ को मैंने कट कर लिया चार पांच और यहाँ पे डाल दिया है। और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। देखिए फ्राई हो चुका है। और चॉप किए हुए प्याज इसमें हम डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक प्याज को फाइनली चॉप कर लिया और इसमें डाल देंगे हम इसे। और प्याज यहाँ पे देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुका है। और यहाँ पे मैंने पालक को इस तरीके से धो के कट कर लिया था और इसे डाल देंगे पालक। आप अपने अकॉर्डिंग जितना पालक चाहो आप डाल सकते हो, क्योंकि पालक लास्ट में जब वो जैसे जैसे फ्राई होगा उसकी क्वांटिटी कम होती जाएगी। तो ये देखिए इस तरीके से जब पालक अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए तो हम इसमें थोड़ा सा हल्दी डालेंगे, बिल्कुल हाफ़ टी स्पून, क्योंकि हमने दाल में भी पहले हल्दी डाली है। हाफ़ टी स्पून मैंने यहाँ पे लाल मिर्च ली है और एक टेबल स्पून हम यहाँ पे लेंगे धनिया पाउडर और उसे अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। एक से दो मिनट हमें फ्राई करना है बस इसे। और यहाँ पे जो मैंने दाल रखा था उसमें जैसे टमाटर था साथ में अच्छी तरीके से मैंने मैश कर लिया और उसमें डाल दिया है। और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हम ताकि पालक और दाल अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। और थोड़ा सा नमक एडजस्ट कर लेंगे क्योंकि हमने दाल में भी पहले नमक डाला था, इसलिए इसमें अभी थोड़ा सा नमक डाल लेंगे और देख लेंगे अच्छी तरीके से। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको नमक डालना है यहाँ पे। और इसे ढककर पकाएंगे जब तक अच्छी तरीके से ये पक ना जाए। आप देख रहे हो इसमें साइड साइड में एक लेयर सी बन गई है ऊपर में, तो जब तक ये लेयर अच्छी तरीके से हट ना जाए। तो ये देखिए लगभग ये हट चुका है। थोड़ा सा इसमें गरम मसाला डाल देंगे और क्रीम डाल देंगे। क्रीम बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो घी भी डाल सकते हो, बिल्कुल आपकी चॉइस है। और हमारी दाल बनकर तैयार है। बस अब इसे लास्ट हमें छौंका लगाना है और ये बहुत ही अमेजिंग दाल बनकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा पैन ले लिया, तड़का पैन भी ले सकते हैं आप। और यहाँ पे मैंने बिल्कुल एक टीस्पून तेल लिया है, एक लाल मिर्च ली है मैंने इस तरीके से फाइनली चॉप किए हुए मैंने लंबे लंबे चॉप किया है यहाँ पे लहसुन ले लिया है। यहाँ पे लहसुन का पेस्ट ना ले, इस तरीके से जो लहसुन आती है ना कलियाँ उसको कट करके लें। और हाफ़ टी स्पून जीरा लिया है और इस तरीके से जब जीरा थोड़ा ब्राउन हो जाए तो हम गैस ऑफ़ करके एक टीस्पून लाल मिर्च ले लिया है मैंने। ये सिर्फ कलर के लिए मैंने यहाँ पे लाल मिर्च लिया है, वो तीखी नहीं है। और दाल में एक तड़का लगा देंगे और हमारी tasty PALAKDAL बनकर तैयार है। ये यकीन मानिए ये बहुत ज़्यादा tasty लगती है और बहुत ही ज़्यादा healthy होती है। और इसके साथ आपको सब्ज़ी की भी ज़रूरत नहीं है, दाल और सब्ज़ी बिल्कुल आपके साथ में हो जाएगी तो आपका काम काम भी आसान होगा। तो ये आप आई होप आपको मेरी recipe पसंद आई हो। अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे आगे आने सभी वीडियो के अपडेट्स के लिए बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय।